हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और इस UPDATE में बात करने जा रहा हूँ हिमाचल प्रदेश पुलिस जो भर्ती अभी चली हुई है उसके बारे में। तो यहाँ पे आज एक UPDATE आई है, तो चलिए देखते हैं क्या है ये UPDATE. तो तकनीकी खामी निगल गई बीस हज़ार से अधिक आवेदन। तो यहाँ पे हाईलाइट करके एक न्यूज़ आई है कि तकनीकी खामी जो है निगल गई बीस हज़ार से अधिक आवेदन। पुलिस सिपाही भर्ती के लिए फीस भरने के बावजूद बेरोजगार हो रहे परेशान। तो देखते हैं क्या है यहाँ पे पूरी न्यूज़। तो हिमाचल प्रदेश में आठ से बारह जुलाई तक होने वाली पुलिस भर्ती बेरोजगारों के लिए परेशानी का सबब बन गई है। विभाग की वेबसाइट में आई तकनीकी खामी बीस हज़ार से अधिक आवेदनों को निगल गई है। पुलिस विभाग की ओर से तीस अप्रैल तक सिपाही के एक हज़ार तिरानवे पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे थे। प्रदेश भर से एक लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। इसमें से बीस हज़ार से अधिक आवेदन पुलिस विभाग की वेबसाइट में तकनीकी खामी के कारण नहीं दिख रहे हैं। यानी कि जो वेबसाइट में कुछ खराबी है, तकनीकी खामी है, उसके कारण जो है बीस हज़ार से अधिक आवेदन उसमें शो नहीं हो रहे हैं। तो इससे प्रदेश भर के युवा बार बार जिला पुलिस अधीक्षक कार्यालयों के चक्कर काटने को मजबूर हैं। कुछ भी युवाओं के एप्लीकेशन नंबर विभाग की वेबसाइट पर अपलोड हो गए हैं, मगर उनकी फ़ीस जनरेट नहीं हुई। यानी कि कुछ के जो है एप्लीकेशन नंबर जो है पुलिस विभाग की वेबसाइट पर अपलोड हो गई है, बट उनकी फ़ीस जो है जनरेट नहीं हुई है। जबकि कुछ के तो एडमिट कार्ड भी नहीं मिल रहे हैं, जिसके चलते प्रदेश के बीस हज़ार से अधिक युवा प्रतिदिन जिला पुलिस अधीक्षक कार्यालय में सुबह से शाम तक अर्जियां देखकर रोल नंबर की मांग कर रहे हैं। तो शुक्रवार को जिला सिरमौर मुख्यालय नाहन स्थित जिला पुलिस अधीक्षक कार्यालय के करीब दो दर्जन युवा अपने रोल नंबर के लिए चक्कर काटते नजर आए। इन युवाओं के पास एप्लीकेशन नंबर तो है, मगर पुलिस विभाग द्वारा जो सूची जिला सिरमौर पुलिस कार्यालय को जारी की गई है उसमें उनके नाम नहीं है। यानी कि एप्लीकेशन नंबर तो है, बट उनके जो पुलिस विभाग द्वारा जो सूची जारी होती है, जिला वाइज जो होती है, डिस्ट्रिक्ट वाइज होती है, उसमें उनके नाम नहीं है। तो सूत्रों के अनुसार ऐसा यह समस्या प्रदेश में बीस हज़ार से अधिक आवेदकों के हुए लिए आई है, यहाँ पे आई है। तो बीस हज़ार से ज़्यादा के लिए परेशानी है ये युवाओं के लिए। एक लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने इसमें आवेदन किया था और एक हज़ार तिरानवे पदों के लिए ऑनलाइन मांगे थे आवेदन। तो एक लाख अभ्यर्थियों ने इसके लिए आवेदन किया है।
आठ से बारह जुलाई तक प्रदेश भर में चलेगी भर्ती प्रक्रिया। तीस अप्रैल थी ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि, यानी कि तीस अप्रैल जो थी लास्ट डेट थी ऑनलाइन अप्लाई करने की। और विभाग की वेबसाइट में तकनीकी खामी के कारण जनरेट जनरेट जो है नहीं हुई फीस। कई युवाओं के एप्लीकेशन नंबर ही वेबसाइट की विभाग की वेबसाइट पर हुए अपलोड। तो कई युवाओं के जो हैं कैंडिडेट्स के जो हैं यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर अपलोड हो गए हैं, बट उनकी फ़ीस जनरेट नहीं हो रही। तो बहुत सारे यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है पुलिस भर्ती में। तो अभी देखते हैं क्या यहाँ पे नेक्स्ट कुछ UPDATE देते हैं, ये नहीं देते हैं, जिनके जो हैं एप्लीकेशन नंबर आ रहे हैं, फ़ीस जनरेट नहीं हुई है या एडमिट कार्ड नहीं निकल रहे, तो क्या ये आगे अपना नया UPDATE देते हैं। तो युवाओं ने पुलिस महानिदेशक को लिखा पत्र। युवाओं ने पुलिस महानिदेशक को पत्र लिखकर इस संदर्भ में उचित कार्रवाई की मांग की है ताकि उन्हें भर्ती देने का मौका मिल सके। जिला सिरमौर के दाहू निवासी सचिन चौहान, शशिपाल, तो ये सारे यहाँ पे इन्होंने बोला है कि ऑनलाइन भर्ती के फॉर्म कंप्यूटर सेंटर से अप्रैल माह में भरवाए थे। तो उन्होंने ये बोल रहे हैं कि हमने जो है यहाँ पे ऑनलाइन भर्ती के फॉर्म कंप्यूटर सेंटर से अप्रैल में यहाँ पे फिल किए थे, जहाँ से उनके एप्लीकेशन नंबर जनरेट हुए और उनकी फ़ीस भी कंप्यूटर सेंटर के द्वारा ही भरी गई थी। तो ये इनका कहना है कि हमारे एप्लीकेशन नंबर जनरेट हुए हैं और हमने फ़ीस भी पे की है, जो कि पुलिस विभाग की वेबसाइट पर अब तक अपलोड नहीं हुए हैं। तो उन्होंने अपनी तरफ से वो कर दी है, बट जो पुलिस विभाग की वेबसाइट है वहाँ पर अपलोड नहीं हुए हैं, जिसके चलते उनके रोल नंबर अभी तक जारी नहीं हुए हैं। तो उनको भी बहुत परेशानी यहाँ पे हो रही है। बहुत सारे युवा रोज़ महानिदेशक, पुलिस महानिदेशक को मिलने मिल रहे हैं, जा रहे हैं उनके पास अपनी प्रॉब्लम्स लेके। तो ये भर्ती चली चलनी है अभी। और बानवे पदों के लिए पाँच हज़ार छः सौ पैंतालीस को रोल नंबर जारी। तो बानवे पदों के लिए पाँच हज़ार छः सौ पैंतालीस कैंडिडेट्स को रोल नंबर जारी कर दिए गए हैं। जिला सिरमौर में पुलिस भर्ती के बानवे पद हैं, जिसमें सिपाही के उनासठ पद पुरुषों के लिए, अठारह पद महिलाओं के लिए तथा पंद्रह पद जो हैं चालकों के लिए हैं। इसमें से तीन हज़ार सात सौ इकतालीस पुरुष आवेदक, बहत्तर ड्राइवर आवेदक व एक हज़ार आठ सौ बत्तीस महिला आवेदकों के फॉर्म पुलिस विभाग ने स्वीकार यहाँ पे किए हैं। इसके अतिरिक्त जिला सिरमौर से करीब एक हज़ार फॉर्म पुलिस विभाग की वेबसाइट की तकनीकी खराबी के कारण दर्ज नहीं हो पाए हैं। यानी कि बहुत से अभी भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं जिनके जो है अभी तक जो है एडमिट कार्ड नहीं आए हैं। एक हज़ार के करीब हैं सिरमौर पुलिस भर्ती के कैंडिडेट जो हैं उनके एक हज़ार लोगों के कैंडिडेट्स के जो हैं यहाँ पे एडमिट कार्ड नहीं निकले हैं। तो पाँच हज़ार छः सौ पैंतालीस को ही जो है रोल नंबर जारी हुए हैं।
और नीचे यहाँ पे देखिए कि अधिकारियों ने नहीं उठाए फ़ोन। पुलिस भर्ती से संबंधित जानकारी के लिए पुलिस मुख्यालय स्थित अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक पंकज शर्मा से उनके मोबाइल फ़ोन नंबर यहाँ बता रहे हैं, तो रिसीव नहीं किया ऐसा यहाँ पे लिखा है। तो यहाँ पे देखते हैं कि नेक्स्ट जो है इनकी UPDATE कब तक आती है, क्योंकि बहुत जो है युवा जो है वेट करते हैं इस भर्ती का, पुलिस भर्ती का। बहुत से युवा जो तैयारी तैयारी कर रहे थे बहुत दिनों से, तो अभी उनका एडमिट कार्ड यहाँ पे नहीं आ रहा, तो उनको परेशानी तो ज़रूर हो रही होगी। तो अभी देखते हैं नेक्स्ट UPDATE इनकी कब आती है, क्या बोलते हैं नेक्स्ट UPDATE में इन बीस हज़ार आवेदकों के लिए कोई आती है नई UPDATE या नहीं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट updates के लिए। Thank you.